कई ऐसे पेड़ हैं जिनके सभी हिस्से को उपयोगी माना जाता है, चाहे वो उस पेड़ के फल हो, फूल हो या पत्ते, और चाहे वो पेड़ की टहनी और जड़ ही क्यों ना हो। किसी किसी पेड़ की सभी चीजें काफी फायदेमंद होती हैं, जैसे कि आप जामुन को ही देख लीजिए। उपयोगी पेड़ की सूची में जामुन भी शामिल है। इसका न सिर्फ फल बल्कि जामुन के पत्ते भी काफी ज्यादा उपयोगी माने जाते हैं। आज हम आपको अपने channel kidney treatment without dialysis में जामुन के पत्तों के कुछ खास फायदों के बारे में बताएंगे और साथ ही ये भी जानेंगे कि ये किडनी रोग को दूर करने में कैसे सहायक होते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं अपना आज का विषय। जामुन के पेड़ की गिनती औषधीय पेड़ों में होती है। जामुन कई सारे गुणों से भरपूर होता है। जामुन के पत्ते लंबे और हरे रंग के होते हैं और इनमें एंटी हाइपरग्लाइसेमिक और एंटी बैक्टीरियल गुण मौजूद होते हैं, जो आपको शरीर में होने वाले इन्फेक्शन से दूर रखते हैं। इसके कई ऐसे गुण हैं जो आपकी किडनी को स्वस्थ रखने में मदद करते हैं, जिससे कि आप किडनी से जुड़ी सभी परेशानियों से दूर रहते हैं। जिसमें पहला गुण है कि जामुन के पत्ते आपके ब्लड शुगर को कंट्रोल रखते हैं। डायबिटीज को नियंत्रित करने के लिए जामुन के पत्ते काफी ज्यादा उपयोगी साबित हो सकते हैं। जामुन के पत्तों में एंटी हाइपरग्लाइसेमिक प्रभाव मौजूद होते हैं, जो आपके ब्लड में शुगर के स्तर को सामान्य रखते हैं, जिससे कि आप डायबिटीज के खतरे से दूर रहते हैं। और जब आपका ब्लड शुगर कंट्रोल रहता है तो इससे आपकी किडनी भी अपना काम ठीक से कर पाती है, क्योंकि किडनी में खराबी का एक बड़ा कारण डायबिटीज भी होती है। इसलिए जामुन के पत्ते आपकी किडनी को स्वस्थ रखने में मदद करते हैं। अल्सर जैसी परेशानी को दूर करने के लिए जामुन के पत्ते काफी फायदेमंद माने जाते हैं। जिन्हें मुंह में अल्सर की समस्या है उन्हें जामुन के पत्ते चबाने को दिए जाते हैं, इससे ये समस्या दूर हो जाती है। जामुन के पत्ते आपके ब्लड सर्कुलेशन को ठीक रखने में सहायक होते हैं और जब ये आपका ब्लड सर्कुलेशन ठीक रहता है तो इससे आपका ब्लड आपकी किडनी तक आराम से पहुंच पाता है, जिससे आपकी किडनी अपना काम ठीक से कर पाती है। जामुन के पत्तों में एंटीवायरल गुण मौजूद होते हैं, जो आपको बुखार आने की परेशानी से दूर रखते हैं। साथ ही जामुन के पत्ते आपके इम्यून सिस्टम को मजबूत बनाते हैं, जिससे कि आपका शरीर कमजोर नहीं होता और आप कम बीमार पड़ते हैं। अगर बात कैंसर जैसी गंभीर बीमारी की करें तो आपको बता दें इससे बचने के लिए भी जामुन के पत्ते काफी फायदेमंद साबित होते हैं। इसमें flavonoids के गुण मौजूद होते हैं, जो आपके शरीर में कैंसर सेल्स को बढ़ने नहीं देते, जिससे कि आप कैंसर जैसी गंभीर बीमारी से दूर रहते हैं। बात अगर पाचन से जुड़ी हो तो आपको बता दें जिनका पाचन ठीक नहीं होता उनकी किडनी में अक्सर खराबी आने की संभावना अधिक हो जाती है। इसके लिए जरूरी है कि आप अपना पाचन ठीक रखें और पाचन ठीक रखने के लिए जामुन के पत्ते का सेवन एक लाभकारी उपाय माना जाता है। इसके लिए जामुन के पत्तों को सुखाकर इसको पीस लें और फिर इसको बकरी के दूध के साथ मिलाकर पिएं।
इससे आपका पाचन दुरुस्त बना रहता है, जिससे कि आपकी किडनी पूरी तरह ठीक रहती है। लेकिन बात अगर किडनी के मरीजों की करें तो किडनी के मरीज इसका सेवन नहीं कर सकते, क्योंकि इसमें कई ऐसे पोषक तत्व होते हैं जो डैमेज किडनी के लिए हानिकारक हो सकते हैं। इसलिए किडनी के मरीज इसका सेवन बिल्कुल ना करें। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक कीजिए, सभी के साथ शेयर कीजिए। ऐसे और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही आप अपने विचार और सुझाव हमें कमेंट के माध्यम से दे सकते हैं। हम आपसे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।